हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग। आज आपके लिए हम लेकर आए हैं sex determination in Drosophila. क्या लेकर आए हैं बच्चा? Sex determination in Drosophila. Sex determination in Drosophila में हम क्या देखेंगे, कौन से फैक्टर हैं या फिर क्या काज है, जो क्या कारण है या फिर क्या रीजन है या क्या फैक्टर है जो ड्रोसोफिला में सेक्स को डिसाइड करते हैं कि भैया ये जो एम्ब्रियो डेवलप्ड हो रहा है ड्रोसोफिला क्या वो मेल होगा या फिर वो फीमेल होगा। Sex determination in Drosophila को देखने से पहले हम आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताएंगे, उसको आप ध्यान से देखेंगे। देखिए, एक है आपका जीनोटिपिक Sex Determination, ठीक है। इसमें क्या है आपका, in genotypic sex determination system, genotypic sex determination system में क्या होता है, the sex chromosome play a, जिसको हमने क्रोमोसोमल बताया है ना, उसी को जेन, जेन, जीनोटिपिक Sex Determination भी बोला जाता है। इसमें इसको हमने पहले ही पढ़ा दिया, लेकिन एक बार हम आपको ओवरव्यू बता रहे हैं। In genotypic sex determination system the sex chromosome play the decisive role in the inheritance and determination of sex. Genotypic sex determination में क्या होगा, जो सेक्स क्रोमोसोम है वो डिटरमाइन करेंगे कि इनहेरिटेंस किस करेक्टर का इनहेरिटेंस होगा और कौन से करेक्टर, यही जो सेक्स क्रोमोसोम है यही डिसाइड करेंगे कि एम्ब्रियो जो डेवलप्ड हो रहा है वो मेल में डेवलप्ड होगा या फिर फीमेल में डेवलप्ड होगा, ठीक है। And it may occurs in one of the two way, ये दो टाइप से होता है। जो जीनोटिपिक Sex Determination है वो उसमें chromosome, sex chromosome important role play करते हैं कि डेवलपिंग एम्ब्रियो मेल होगा या फिर फीमेल, यही डिसाइड करता है कि डेवलपिंग एम्ब्रियो में मेल होगा या फिर फीमेल। तो जो जीनोटिपिक Sex Determination है ये दो टाइप का होता है। पहला आपको देखना है X chromosome mechanism of sex determination, sorry पहला आपको देखना है in the Y chromosome mechanism of sex determination. ये कहाँ पाया जाता है? ये ह्यूमन में पाया जाता है। Y chromosome mechanism of sex determination में वाई क्रोमोसोम डिसाइड करता है कि भैया सेक्स का डिटर्मिनेशन वाई क्रोमोसोम ही डिसाइड करता है कि एम्ब्रियो मेल होगा या फिर फीमेल, क्योंकि यहाँ पे मेल जो होता है वो हेट्रोगैमेटिक होता है और फीमेल होमोगैमेटिक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे वाई क्रोमोसोम ह्यूमन का केस जैसे है, यहाँ पे वाई क्रोमोसोम डिसाइड करता है कि भैया डेवलपिंग एम्ब्रियो मेल होगा या फीमेल। जिसमें एक्स एक्स होगा वो फीमेल होगा, मतलब जहाँ पे वाई एब्सेंट होगा तो फीमेल, वाई प्रेजेंट होगा तो मेल, वाई प्रेजेंट होगा तो मेल, वाई एब्सेंट होगा तो फीमेल। तो पहला आपका है जो जेनिक सेक्स क्रोमो Sex Determination में एक्स सॉरी वाई क्रोमोसोम और एक्स क्रोमोसोम के आधार पे, या फिर यूँ कर लीजिए आप सेक्स क्रोमोसोम के आधार पर ही डिसाइड किया जाता है कि डेवलपिंग एम्ब्रियो मेल होगा या फीमेल।
Y chromosome mechanism of sex determination में वाई क्रोमोसोम डिसाइड करता है कि डेवलपिंग एम्ब्रियो मेल होगा या फिर फीमेल। तो एक्स क्रोमोसोम या ऑटोसोम बैलेंस सिस्टम में क्या हो, ये ड्रोसोफिला में पाया जाता है। आगे हम आपको इसको डिटेल में पढ़ाएंगे। यहाँ पे X chromosome upon autosome decide करते हैं कि डेवलपिंग एम्ब्रियो मेल होगा या फिर फीमेल। तो पहले ये देखिए आप, in the Y chromosome mechanism of sex determination example human, the Y chromosome of the heterogametic sex is active in determining the sex of an individual. मतलब Y chromosome actively participate in determination of sex, ठीक है। Individual carrying the Y chromosome are genetically male, मतलब जिसके पास वाई क्रोमोसोम होगा वो मेल होगा, और जिनके पास वाई क्रोमोसोम एब्सेंट होगा, while individual lacking the Y chromosome are genetically female. इन पूरे लाइन को पढ़ने से ये हमारा मतलब यहाँ पे मिल रहा है कि यहाँ पे वाई क्रोमोसोम ही डिसाइड करता है कि इंडिविजुअल मेल होगा या फिर फीमेल। जिनके पास वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट होगा वो होंगे मेल, जिनके पास वाई क्रोमोसोम एब्सेंट होगा वो होंगे फीमेल। तो आपका जेनिक sex determination का ये मतलब हो गया। नेक्स्ट आपका दूसरा जो है Y chromosome autosome balance system, ये ड्रोसोफिला में आपका पाया जाता है। इसमें क्या होता है, the main factor in sex determination is the ratio between number of X and the number number of set of autosome. X upon A ratio यहाँ पर डिसाइड करता है डेवलपिंग एम्ब्रियो मेल होगा या फिर फीमेल, ठीक है। ये आपका दूसरा है जेनिक बैलेंस, जेनिक जो क्रोमोसोमल sex determination है। यहाँ पे देखिए आगे क्या है, in this system Y chromosome has no effect on sex determination but required for male fertility. इस सिस्टम के अनुसार वाई क्रोमोसोम का sex determination में कोई रोल नहीं होता, बट वाई क्रोमोसोम मेल के फर्टिलिटी के लिए ज़रूरी होता है। अगर वाई क्रोमोसोम नहीं होगा तो मेल फर्टाइल नहीं होगा। तो दोनों आपको समझ में आ गए होंगे, Y chromosome mechanism of sex determination और X X chromosome autosome balance system, जो कि ड्रोसोफिला और ये ह्यूमन में पाया जाता है। अब आइए हम देखते हैं sex determination in Drosophila. देखिए Drosophila also called fruit fly, Drosophila को फ्रूट फ्लाई भी कहते हैं। यहाँ पे फोर पेयर ऑफ क्रोमोसोम पाए जाते हैं, तीन पेयर ऑटोसोम होते हैं, वन पेयर सेक्स क्रोमोसोम, मतलब यहाँ पे एट क्रोमोसोम पाए जाते हैं, जिनमें से सिक्स क्रोमोसोम ऑटोसोम के होते हैं और वन जो टू क्रोमोसोम होते हैं वो सेक्स क्रोमोसोम होते हैं। तो थ्री पेयर ये हो गया, मतलब सिक्स क्रोमोसोम, और ये वन पेयर जो मेल होगा उसमें एक्स वाई होगा, जो फीमेल होगी उसमें एक्स एक्स होगा। ये हमने आपको जो क्रोमोसोमल बेसिस में ही आपको ये बताया, ये क्रोमोसोमल बेसिस को हम बता रहे हैं जो कि ड्रोसोफिला में पाया जा रहा है। So in Drosophila X X X Y type of sex determination, तो हम कह सकते हैं ड्रोसोफिला में जो sex determination आपका है X X X Y type का डिटर्मिनेशन है। इसका जो अल्टरनेटिव नेम हमने जो बताया है उसको आपको कमेंट में लिखना है, ठीक है। देखते हैं आपको कितना तैयार है।
Sex determination in Drosophila given by Calvin Bridge. जो कैल्विन ब्रिज नामक साइंटिस्ट हैं, इन्होंने ड्रोसोफिला में sex determination को डिटेल में बताया by its theory genic balance theory. और इन्होंने जो थियरी क्रोमोसोम सॉरी जो थियरी sex determination के, के लिए दिया ड्रोसोफिला में, उसको बोला गया genic balance theory. Genic genic ये है आपका जेनिक बैलेंस थियरी, मोबाइल वाला बैलेंस नहीं है, जेनिक बैलेंस है, ध्यान दीजिए आप लोग। तो सी बी ब्रिज ने जेनिक जेनिक बैलेंस थियरी दिया, ये इंपॉर्टेंट है आपका, हम आपको कम्युनिटी में इसका क्वेश्चन करवा देंगे, ठीक है। तो जेनिक बैलेंस थियरी किसने दिया था? सी बी ब्रिज नामक साइंटिस्ट ने, या फिर कैल्विन ब्रिज आप कह सकते हैं, या फिर सी बी ब्रिज नामक साइंटिस्ट ने जेनिक बैलेंस थियरी दिया था। ये जेनिक बैलेंस थियरी ड्रोसोफिला में sex determination को बता रहा है, ठीक है। In Drosophila the number of X chromosome ratio है set of autosome determine sex. Drosophila में एक्स अपान ए रेशियो क्या करता है? सेक्स को डिटरमाइन करता है, ठीक है। एक्स अपान ए रेशियो जो आपका है वो देखिए एक भी हो सकता है, जीरो पॉइंट फाइव भी हो सकता है, ग्रेटर देन वन भी हो सकता है, less than zero point five, greater than zero point five भी हो सकता है, लेस देन जीरो पॉइंट फाइव भी। ये वेरिएबल होगा। इसी के आधार पे हम बताएंगे कि डेवलपिंग एम्ब्रियो मेल होगा या फिर फीमेल। आगे के आपको हम चार्ट बना के बताए हैं। नेक्स्ट आप देखिए, in Drosophila X chromosome carries more genes that incline the development development towards female. In Drosophila में जो होगा एक्स क्रोमोसोम ये इंक्लाइन करता है कि फीमेल नेस डेवलप्ड होगा, एम्ब्रियो फीमेल में डेवलप्ड होगा या फिर मेल में। The autosome possess gene which incline the development towards male. Autosome, जहाँ पे ऑटोसोम ज़्यादा होंगे वो मेल नेस की तरफ जा रहा है, लेकिन जहाँ पे एक्स क्रोमोसोम ज़्यादा होंगे वो फीमेल नेस की तरफ दिखाएगा आपको। आगे ये बातें सारी आपको समझ में आएंगी। अब देखिए according to genic balance theory क्या है, इसके पहले आप देखिए जो सेक्स इन ड्रोसोफिला किस आधार पर डिसाइड किया जाता है, नंबर ऑफ एक्स क्रोमोसोम बटे नंबर ऑफ ऑटोसोम। तो सेक्स कैसे यहाँ पर डिसाइड किया जा रहा है, एक्स अपान ए रेशियो से सेक्स डिसाइड किया जा रहा है। सेक्स कैसे आप यहाँ पर ड्रोसोफिला में डिसाइड किया जा रहा है, एक्स अपान ए रेशियो से, ये आपको ध्यान देना है। पहले आप चार्ट देख लीजिए, फिर आपको हम जेलिंग बैलेंस थियरी का जो ये थीसिस है ये आपको बताएंगे, ठीक है। देखिए if X upon A ratio बराबर एक, अगर एक्स अपान ए बराबर एक है तो नॉर्मल फीमेल डेवलप्ड होगी। क्या होगी बच्चा? Normal female.
नेक्स्ट आपका है, अगर x upon a zero point five के बराबर है तो नॉर्मल मेल डेवलप्ड होगा, ठीक है। अगर x upon a ratio between zero point five to one है तो इंटरसेक्स होगा, मतलब इंटरसेक्स होगा, वो ना ही मेल होगा ना ही फीमेल, ठीक है। अगर x upon a is greater than one तो सुपर फीमेल होगा, अगर x अपान ए एक से ज़्यादा होगा तो सुपर फीमेल होगा। अगर x upon a less than zero point five होगा तो सुपर मेल होगा, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया, एक बार फिर से रिवाइज करिए। अगर x अपान ए एक होगा तो नॉर्मल फीमेल होगा, x upon a zero point five है तो नॉर्मल मेल होगा, x upon a zero point five से एक है तो इंटरसेक्स होगा, x upon a is greater than one मतलब एक से ज़्यादा वन पॉइंट टू या टू आ गया या थ्री आ गया या वन पॉइंट सिक्स आ गया तो ये सुपर मेल होगा। अगर x अपान ओ जो x upon a zero point five से लेस है, मतलब जीरो पॉइंट थ्री हो या फिर जीरो पॉइंट टू हो, जीरो पॉइंट वन हो ना, ये आ गया, वो सुपर मेल होगा, ठीक है। अब इसको चार्ट देखिए आप, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नंबर ऑफ एक्स क्रोमोसोम दिया है, यहाँ पे ऑटोसोम का सेट दिया है। यहाँ पे देखिए आप देखेंगे तीन एक्स है और दो ए है, तो तीन थ्री अपान टू करेंगे तो कितना आंसर आएगा, दो एक नम दो, वन पॉइंट फाइव आया ना। वन पॉइंट फाइव किस चार्ट में आ रहा है बताइए, किस चार्ट में आ रहा है one point five, more than one वाले में आ रहा है ना, इस वाले में आ रहा है, x upon a is greater than one, तो ये क्या होगा, सुपर फीमेल होगा, ठीक है। किस में होगा बच्चा, सुपर फीमेल, यहाँ पे हमने लिखा भी गया है। अब देखिए यहाँ पे फोर एक्स है और फोर ए है ना, एक्स ए, तो इसका मतलब आ गया एक आ गया, एक नॉर्मल मेल है आपका, ये सॉरी नॉर्मल फीमेल है। अब देखिए यहाँ ये टेट्राप्लॉइड है क्योंकि यहाँ चार एक्स है, यहाँ ये ट्रिप्लॉइड है, यहाँ पे तीन एक्स है, डिप्लॉइड है यहाँ पे दो एक्स है ना, ये आप ध्यान दीजिए। अब देखिए यहाँ इसको ट्रिप्लॉइड वाला केस देखिए, इसमें तीन एक्स है, तीन और ए है, तो इसका भी एक हो गया, ये भी नॉर्मल फीमेल है। दो एक्स है अपान दो ऑटोसोम है, इसके बराबर भी एक हो गया, ये भी नॉर्मल फीमेल हो गया। अब इंटरसेक्स हमने आपको बताया है जो जीरो पॉइंट फाइव से एक के बीच में है, तो इंटरसेक्स में आप देख रहे हैं दो एक्स है, टू अपान थ्री, जब भाग देंगे पॉइंट सिक्स सिक्स आपका आंसर आएगा, तो ये आपका हो गया इंटरसेक्स, ठीक है। नॉर्मल मेल जो कि जीरो पॉइंट फाइव वाला है, तो ये एक्स वन अपान टू, तो इसका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, ये आपका नॉर्मल मेल हो गया। सुपर मेल में देखिए जो जीरो पॉइंट से नीचे वाले चार्ट में आएंगे ना, तो वन अपान थ्री, तो इसका आंसर हो गया पॉइंट थ्री थ्री आएगा, ये आपका सुपर मेल। ये चार्ट हमने आपको बता दिया। ठीक है, ये चार्ट को आपको याद रखना है और एग्जाम में अच्छे से लिख देना है। ठीक है, अब देखिए जेनिक बैलेंस थियरी क्या कर रहा है। According to genic balance theory किसने दिया था? C B Bridge, Calvin Bridge. C B Bridge नामक साइंटिस्ट ने इस इसको दिया था, इसे Calvin Bridge. Every individual whether may female या फिर male possess in its genotype gene for both male and female characteristic. Genic balance theory जो सी बी ब्रिज ने दिया, इनके अनुसार प्रत्येक ऑर्गेनिज्म मेल और फीमेल नेस का करेक्टर रखते हैं। मतलब एक एम्ब्रियो है, चाहे वो एक्स सॉरी चाहे वो एक्स वाई वाला हो चाहे एक्स एक्स हो, दोनों के पास मेल और फीमेल नेस के करेक्टर होंगे सी बी ब्रिज के अनुसार। ठीक है, आगे ये क्या बोल रहे हैं, which sex will actually developed is decided by preponderance of that type of gene. मतलब कौन सा जीन डोमिनेंट होगा, अगर फीमेल नेस का जीन डोमिनेंट होगा तो वो एम्ब्रियो फीमेल में डेवलप्ड होगा, अगर मेल नेस का जीन डोमिनेंट होगा तो वो एम्ब्रियो मेल में डेवलप होगा। तो जेनिक बैलेंस थियरी यही कहती है कि प्रत्येक ऑर्गेनिज्म के पास मेल नेस और फीमेल नेस के दोनों करेक्टर हैं। अगर फीमेल नेस का करेक्टर डोमिनेंट है तो वहाँ पे फीमेल एम्ब्रियो बनेगा, अगर मेल नेस का करेक्टर डोमिनेंट है तो मेल एम्ब्रियो बनेगा। दैट्स ऑल अबाउट। तो इसी के आधार पर इन्होंने ड्रोसोफिला में बताया है कि भैया अगर फीमेल नेस का करेक्टर डोमिनेंट है तो फीमेल डेवलप्ड होगी, मेल नेस का करेक्टर डोमिनेंट है तो मेल डेवलप डेवलप्ड होगा। ये आपका जेनिक बैलेंस थियरी हो गया और हमने पूरा आपको sex determination in Drosophila बता दिया। नेक्स्ट लेक्चर में आपको sex determination in ह्यूमन पढ़ना है, वो हम अगले लेक्चर में आपको बताएंगे। ओके बच्चा, थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ।